दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Competition News में। दोस्तों इस वक्त की बड़ी खबर आप लोगों को बता दें, CTET 2021 की आंसर की और रिजल्ट को लेके यहाँ पे एक बड़ी खबर मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, आंसर की और रिजल्ट की डेट से संबंधित आज की बहुत बड़ी खबर इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताने वाले हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो UP TET, CTET, KVS, NVS या किसी भी शिक्षक भर्ती की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को दी जाती है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं आज तक की ये ऑफिशियल वेबसाइट, और यहाँ पे दोस्तों जो बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है वो आप लोगों को बता देते हैं। सीबीएसई CTET 2021 की आंसर की और रिजल्ट की डेट के संबंध में यहाँ पे जानकारी दी गई है, वो आप लोगों को बता देते हैं। पूरी खबर दोस्तों देख लेते हैं। उम्मीदवारों को category wise cut off score clear करना होगा, तभी एग्जाम में क्वालिफाइड माने जाएंगे। आंसर की संबंधित सभी जानकारियां ऑफिशियल वेबसाइट C T E T dot nic dot in पे यहाँ पे जारी की जाएंगी। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, जो कैटेगरी वाइज जो पासिंग मार्क है CTET का वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। CTET में पास होने के लिए जो जनरल कैंडिडेट हैं दोस्तों, उन्हें यहाँ पे डेढ़ सौ में से नब्बे नंबर लाने होते हैं। और जो हमारे आरक्षित वर्ग के जो छात्र हैं दोस्तों, आप लोगों को बता दें, यानी कि ओबीसी, एससी, एसटी वाले जितने भी कैंडिडेट हैं उन्हें 82 यानी कि बयासी नंबर पास होने के लिए यहाँ पे चाहिए होते हैं। तो बिल्कुल भी दोस्तों कंफ्यूजन मत रखिएगा, 82 नंबर आप लोगों के हैं और आप रिजर्व कैटेगरी में हैं तो आप पास माने जाएंगे, और जनरल के कैंडिडेट यहाँ पे 90 नंबर पे पास माने जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों पूरी खबर आप लोगों को बता देते हैं। परीक्षा में डेढ़ सौ प्रश्न यहाँ पे पूछे जाते हैं और कोई भी यहाँ पे निगेटिव मार्किंग नहीं होती। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कट ऑफ स्कोर बयानवे से पचानवे रह सकता है। तो ये बिल्कुल गलत खबर है। आप लोगों को ये बता दें कि अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं और आप लोग नब्बे नंबर लेके आते हैं तो आप लोग बिल्कुल दोस्तों पास माने जाएंगे। पूरी खबर दोस्तों आप लोगों को बता देते हैं। CTET 2021 के एग्जाम यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रविवार इकतीस जनवरी को आयोजित यहाँ पे हुआ था। सीबीएसई ने कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल के साथ चौदहवीं केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि CTET आयोजित की थी। पहले एग्जाम सेंटर एक सौ बारह शहरों में थे, लेकिन संक्रमण से बचाव के लिए एग्जाम सिटीज की संख्या बढ़ाकर यहाँ पे एक सौ पैंतीस कर दी गई। राष्ट्रव्यापी परीक्षा में इस बार आप लोग देख सकते हैं बड़ी संख्या में अभ्यर्थी दोस्तों शामिल हुए थे। लगभग तेईस लाख यानी कि बाईस लाख सत्तानवे हजार बासठ अभ्यर्थी यहाँ पे उपस्थित हुए, जिसमें से दोस्तों अगर पेपर वन की बात की जाए तो बारह लाख उन्नीस हजार दो सौ बीस अभ्यर्थी शामिल हुए। और यहाँ पे अगर आप लोग देख सकते हैं पेपर टू में दस लाख सतहत्तर हजार आठ सौ बयासी जो अभ्यर्थी थे दोस्तों वो शामिल हुए। और दोस्तों आप लोग जानते ही हैं इस बार जूनियर का पेपर काफी ज्यादा टफ आया था, तो इसलिए छात्रों को यहाँ पे पेपर टू में भी समस्या देखने को मिली। तो इस बार दोस्तों CTET का जो जूनियर लेवल का रिजल्ट है काफी कम आप लोगों को देखने को मिल सकता है, क्योंकि जैसे छात्रों से प्रतिक्रिया मिली कि इस बार साइंस और मैथ और यहाँ तक कि जीएस का जो पेपर था दोस्तों, वो भी यहाँ पे टफ आया था। तो पूरी खबर आप लोगों को बता देते हैं। परीक्षा में शामिल हुए उम्मीदवार अब अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। बता दें, बोर्ड की तरफ से प्रोविजनल आंसर की यहाँ पे पहले जारी की जाएगी, जिस पे आपत्ति दर्ज करने की अनुमति भी मिलेगी। बोर्ड ने रिजल्ट या आंसर की जारी करने को लेकर अभी तक कोई डेट की घोषणा नहीं की है। लेकिन दोस्तों, महत्वपूर्ण खबर आप लोगों को यहाँ पे देने वाले हैं। मगर पिछले बार की परीक्षाओं के आधार पर यह अनुमान लगाया जा सकता है कि फरवरी के दूसरे या तीसरे सप्ताह में पहली आंसर की जारी कर दी जाएगी और दो दिनों तक आपत्ति दर्ज करने का मौका रहेगा। इसके बाद सभी आपत्तियों पर विचार करने के बाद रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो पिछले बार की दोस्तों अगर हम परीक्षा की बात की करें या पिछले सालों से जो ट्रेंड चलता हुआ आ रहा है, तो 20 से लेकर 25 दिनों में यहाँ पे सीटेट का रिजल्ट दोस्तों जारी हो जाता है। तो आप लोगों को यहाँ पे डेट मैं बता देता हूँ, फरवरी की लगभग 20 से लेकर 25 तारीख के बीच में रिजल्ट आप लोगों का कभी भी आ सकता है। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा दिन नहीं रह गए, आप लोगों का रिजल्ट यहाँ पे आने वाला है। तो बिल्कुल दोस्तों 20 से 25 फरवरी के बीच आप लोगों का रिजल्ट कभी भी आ सकता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो रिजल्ट आंसर की से संबंधित सभी जानकारियां आप C T E T dot nic dot in पे यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आएगा आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले जानकारी दी जाएगी। इसीलिए आप लोगों से दोस्तों रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि कुछ छात्र इसे पढ़ के भी थोड़े से भ्रमित हो सकते हैं। तो बिल्कुल दोस्तों ऐसा नहीं है कि जनरल कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ है बयानवे से पचानवे रह सकता है, बिल्कुल गलत बात है। अगर आप लोग नब्बे नंबर ले आते हैं सी टेट में, चाहे वो पेपर वन हो या पेपर टू है, तो अगर आप यहाँ पे जनरल कैंडिडेट हैं तो नब्बे नंबर लाने के बाद आप यहाँ पे सफल घोषित किए जाएंगे, यानी कि सी टेट का सर्टिफिकेट आप लोगों के पास पहुंच जाएगा डिजी लॉकर के थ्रू। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिल सके। फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।